हेलो एवरीवन, वेलकम है आपका मेरे किचन में। आज मैं आपके लिए सांस फूलने की जो आपको बीमारी है उसका घरेलू इलाज लेकर के आई हूँ। अगर आपकी जीने में चढ़ने से या थोड़ी तेज़ चलने से सांस फूल जाती है तो ये आपके लिए बहुत ही फ़ायदे का इलाज बता रही हूँ आज मैं। और बिल्कुल सस्ते का बिना दवाई खाए अपने सांस फूलने की बीमारी को घर पर ठीक कर सकते हैं, वो भी बिना दवाई खाए। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपको एक ऐसा नुस्खा बताऊंगी जैसे कि हमारी सांस बहुत ज़्यादा फूलती है, हम जीने में नहीं चढ़ सकते हैं, सीढ़ियों पर चढ़ते टाइम हमारी सांस बहुत तेज़ फूल जाती है और हमारी छाती में भी दर्द हो जाता है। कभी-कभी हम जैसे थोड़ा सा ही चलने पर हमारी सांस फूल जाती है और हम ज़्यादा तेज़ भी नहीं चल पाते हैं। कभी-कभी तो हम बहुत से लोगों के थोड़ी आराम से चलने पर भी सांस फूलती है। तो आपकी ये सारी प्रॉब्लम बिल्कुल सॉर्ट आउट हो जाएंगी। बस आपको मेरे बताए हुए तरीके से इस नुस्खे को बनाना है और इसको पीना है। तो इसको वीडियो के अंदर मैं आपको सारी बातें बताऊंगी कि कैसे आपको नुस्खे को बनाना है और कैसे इसे पीना है, कितनी मात्रा में पीना है, तो जिससे आपको इसका पूरा लाभ मिलेगा। तो वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि ये वीडियो अगर आपकी सांस फूलती है तो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदे की है। तो चलिए इसे हम कैसे बनाएंगे। हमें चाहिएगा तेज पत्ता। तेज पत्ता हम सबकी किचन में रहता है, हमारे खाने को सुगंधित बनाता है ये तेज पत्ता और हमारे बहुत ही ज़्यादा लाभदायक है। तो फ्रेंड्स, इसमें मैंने चार काली मिर्च, दो लौंग को बारीक पीस करके डाला है। जो मैं आपको इसमें दिखाना भूल गई हूँ, थोड़ी सी स्किप हो गई थी मेरे से वीडियो। मैंने इसको माम जस्ते में कूट करके डाला है, चार काली मिर्च और दो लौंग। इस तेज पत्ते के साथ हमें ये ज़रूर डालनी है और इसको पानी में डालकर डेढ़ गिलास पानी में डाल करके अच्छे से उबाल लेना है। तो इसमें हमने चार पांच तो तेज पत्ते के पत्ते डाले हैं, दो हमने लौंग डाली है और चार काली मिर्च। तो लौंग को और काली मिर्च को थोड़ा सा आप दरदरा सा करके ही इसमें डालें, तभी इसका हमें पूरा फ़ायदा मिलेगा। इसको अच्छे से पकने देंगे दो तीन मिनट अच्छे से। जब ये पक जाएगा, पानी का कलर चेंज हो जाता है जब ये अच्छे से पक जाता है। तो फ्रेंड्स, इसे हमें अच्छे से पका करके ही इसका यूज करना है, ताकि जो हमने इसमें तेज पत्ता डाला है और लौंग और काली मिर्च डाली है उनका जो फ्लेवर है इस पानी के अंदर अच्छे से आ जाए। तो इसे हमें दो तीन मिनट अच्छे से पकाना है। गैस का फ्लेम हम लो कर देंगे और लो फ्लेम पर इसको धीमी धीमी आंच पर अच्छे से पकने देंगे। तो फ्रेंड्स, पकते पकते इसका कलर काफ़ी चेंज हो जाता है। जब इसका कलर चेंज हो जाए तो हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। देखिएगा कलर काफ़ी चेंज हो गया है। इसका जो हमने इसमें डाले हैं ये पत्ते वगैरह, तो सबके इसका फ्लेवर पानी के अंदर आ गया है। और अब हम इसको एक गिलास में छान लेंगे।
तो आप इसे बच्चे को भी दे सकते हैं, बड़ों को भी दे सकते हैं। ये फ्रेंड्स आपके जो सांस फूलने की बीमारी के साथ साथ अगर आपकी छाती में कफ जमा हुआ है, ये कफ को भी बाहर निकाल देगा और अगर आपको खांसी की बार बार प्रॉब्लम होती है तो आपकी खांसी को भी जड़ से मिटा देगा। बेहद कारगर घरेलू नुस्खा है फ्रेंड्स। अगर आप इसको बच्चों को भी दे सकते हैं, जैसे बच्चों की खांसी वगैरह हो जाती है तो बच्चों को इसको कितनी मात्रा में दे, बच्चों को आप इसकी आधा कप आपको देना है। और अगर आप बड़ों को दे रही हैं तो बड़ों को आपको एक कप देना है। एक कप ये हमें लेना है और इसमें फ्रेंड्स आप एक चम्मच शहद डाल दीजिएगा। जब ये थोड़ा सा गुनगुना हो जाए तब आप इसमें शहद डालें, ज़्यादा गर्म में शहद नहीं डालना है। और थोड़ा सा ही हमें गुनगुना ही पीना है, ज़्यादा गर्म भी नहीं पीना है और ज़्यादा ठंडा भी नहीं पीना है। जब ये थोड़ा सा गुनगुना हो जाए तब हम इसे पीना है। तो अगर आप बच्चों को दे रही हैं, बच्चों को आधा कप दें और बड़ों को दे रही हैं तो बड़ों को एक कप दे सकते हैं आप। और फ्रेंड्स इसको एक हफ्ता लेने से ही आपकी सांस फूलने की जो बीमारी है बिल्कुल ठीक हो जाएगी और अगर आपको खांसी होती है बार बार वो भी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। बच्चों को आप आधा कप दें, इस बात का ध्यान रखें। एक चम्मच इसमें शहद डालें और अगर आप बड़ों को दे रही हैं तो आप इतना कप भर करके दे सकते हैं। इस रेमेडी को आप दो दिन दो दिन भी यूज कर सकते हैं। जैसे एक दिन बना करके आप दो दिन तक ले सकते हैं। ज़्यादा दिन के लिए न बनाएं, नहीं तो इसका कोई असर नहीं होगा। आप इसको एक दिन के लिए बनाएं या फिर दो दिन के लिए बनाएं, दो दिन से ज़्यादा बिल्कुल ना बनाएं। और इसको एक हफ्ता लेने से ही आपकी जो सांस फूलने की जो प्रॉब्लम है बिल्कुल जड़ से ख़त्म हो जाएगी। और फ्रेंड्स ये आपकी खांसी को भी दूर करेगा और आपकी छाती में जमे हुए बलगम को भी बाहर निकाल देगा। बेहद असरदार होम रेमेडी है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे चैनल को सब्सक्राइब करें,
वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। अब मिलती हूँ अगली नई वीडियो में अगली नई रेमेडी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय। सबको मेरी नमस्ते।